बच्चों, क्लास नाइन्थ की मैथ का चैप्टर थर्ड है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट होते हैं हमारे एक्स और वाई, एक एक्स एक्सिस होती है और एक वाई एक्सिस। जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो होती है एक्स एक्सिस और जो वर्टिकल लाइन है वो होती है वाई एक्सिस। तो ये है जो ये बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है और इसमें से आपका पेपर में चार नंबर का क्वेश्चन आता है या दो नंबर का। देखिए अब इसमें थ्री पॉइंट जो वन है वो आपको करनी नहीं है, उसमें कुछ भी नहीं है। थ्री पॉइंट जो टू है वो करनी है, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन तो आपका इस टाइप का आता है और ये पेपर में भी आया था, write the coordinates of the points marked on the X axis. ये हमारी एक्स एक्सिस होती है, ये वाई एक्सिस, इधर पॉजिटिव पॉइंट्स होते हैं और इधर नेगेटिव, इधर पॉजिटिव और इधर नेगेटिव। इसमें पूछा हुआ जो ये मार्क हो रहे हैं इनके पॉइंट्स क्या हैं। जैसे ये वाला मार्क है तो ये हमारा क्या है, वाई की वैल्यू तो थ्री है और एक्स की क्या हो जाएगी ज़ीरो, तो इसके पॉइंट्स क्या आ जाएंगे ज़ीरो और थ्री, बी के आ गए। और यहाँ पर ई है, देखो ये कितना है हमारा टू बाई थ्री, एक्स की वैल्यू और वाई की हो गई ज़ीरो। पहले एक्स की लिखते हैं फिर वाई की लिखते हैं। इधर एक्स की वैल्यू माइनस फाइव और वाई की वैल्यू ज़ीरो। इधर वाई की है हमारे पास डी पॉइंट पर, तो एक्स की क्या हो जाएगी ज़ीरो, ज़ीरो और माइनस फोर। एक्स एक्सिस पर वाई ज़ीरो होता है और वाई एक्सिस पर एक्स ज़ीरो होता है। एक क्वेश्चन तो इस टाइप का, और सेकंड है हमारा ये देखिए, ये है हमारा, इसको ये पॉइंट्स गिवन है, draw the points A two zero two two zero two and join the line segment O A A B B C, और ये फिगर है जो क्या बनेगा, ए पॉइंट है टू जीरो यानी एक्स की वैल्यू टू वाई की जीरो, एक्स की टू वाई की टू, ये पॉइंट हो गया। तो इनको जब ज्वाइन करेंगे हम ऐसे आएगा, तो ये क्या बन जाएगा, एक स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। एक पॉइंट ये है देखो आपका कार्टेशियन प्लेन पर इनको लोकेट करना, x की वैल्यू माइनस टू वाई की एट, x माइनस टू इधर होगा नेगेटिव की तरफ और y होगा एट हमारा ये वाला पॉइंट। तो ऐसे या तो आप ऐसे ऐसे करके भी ड्रॉ कर सकते हो, नहीं सीधा पॉइंट लगा सकते हो, x की माइनस टू वाई की एट, x की वैल्यू माइनस वन ये है, y की सेवन, y की वैल्यू सेवन है पॉजिटिव, ये हो गया, ये पॉइंट आ गया। देखो x की माइनस वन वाई की वैल्यू सेवन, x की वैल्यू जीरो जीरो ये है, y की minus one point two five, तो माइनस वन से थोड़ा ऊपर हो गया, इधर पॉइंट आ गया। x की वैल्यू वन वाई की थ्री, x की वैल्यू वन ये है, y की थ्री, x की वैल्यू थ्री वाई की माइनस वन, x की थ्री हो गया, y माइनस वन, ऐसे लगाने तो ये होता है हमारा कार्टेशियन प्लेन, ठीक है। तो ये आपको ऐसे करने, इनको आपको इस तरीके से भी ड्रॉ कर सकते हो, जैसे पॉइंट है x की आ, ये है फोर वाई की थ्री, तो इनको ऐसे ऐसे करके भी कर सकते हो, अदरवाइज हम सिंपल ऐसे पॉइंट भी लगा सकते हैं। तो ये थर्ड चैप्टर में बस इतना ही है, आपको जो थ्री पॉइंट टू है वो एक्सरसाइज करनी है, ठीक है। ये कॉपी पर पूरी कंप्लीट करनी है।